तो सभी को जय हिंद। तो जैसा कि हम जानते हैं कि हम क्या करने वाले हैं, 1 जुलाई यानी कि सोमवार से हम अपना रिवीजन शुरू करने वाले हैं। तो जितना जल्दी हो सके हम अपना अच्छे से एकदम ए टू जेड रिवीजन करके ख़त्म कर दें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो हम बहुत ही बेहतर तरीके से रिवीजन करने वाले हैं। तो बता दूं कि अभी रात बज के बा सॉरी रात को दस बज के बावन मिनट हो रहा है, ग्यारह बजने वाले हैं। तो ये अभी जून है, 29 जून है। तो आप में से बहुत से लोगों ने ये कहा था कि Target शाम को मिल जाएगा तो ठीक रहेगा। तो बता दूं कि मेरे पास डाटा भी नहीं है, मेरा जितना डाटा था मोबाइल में डेढ़ जी बी सब खत्म हो गया है। तो मैं Target क्या करूँगा, सुबह कोशिश करूँगा कि 3 बजे से पहले ही डाल दूँ, 3 बजे से पहले अपलोड कर दूँगा, तो आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। कोशिश करूँगा क्योंकि सुबह डाटा आ जाएगा तो 3 बजे से पहले अपलोड कर दूँगा, तो आप लोगों को भी कोई दिक्कत नहीं होगा। सुबह उठने के बाद आप लोग अपना Target लिख लीजिएगा और इसे अच्छे से पूरा करिएगा। तो आज तो अभी अ, मैं अपना वो मॉक एनालिसिस कर रहा था तो उसी सब में लेट हो गया, तो इतने टाइम Target बना रहा हूँ। तो आज जो हमारा चीज़ें हैं, मैं सोच रहा था जैसे कि जो भी चीज़ें हमें रिवीजन करना हो जीके में, मैं खुद उस जो अपने नोट्स में लिखा है, मैं खुद इस ब्लैक बोर्ड पे उसे लिख लिख के आपको बता दूं कि ये चीज़ आपको आज रिवीजन करना है। या तो आप इसी ब्लैक बोर्ड पे इसे ही कर लीजिए या तो इसे खुद नोट्स कर लीजिए। तो आज तो मैं बहुत कुछ लिख नहीं पाया, केवल Target लिखा है। लेकिन कल से मैं सोच रहा हूँ कि जो भी चीज़ें हो उसे मैं इस ब्लैक बोर्ड पे लिख दूँ, मतलब ब्लैक बोर्ड पे लिख के आपको एक बार बता भी दूँ और समझा भी दूँ कि ये ये चीज़ें होती हैं, इसमें ये होता है, इसमें वो होता है, और आप लोग उसे रिवीजन कर लीजिएगा। जिसको देखना होगा यहाँ से देख लेगा, नोट करना होगा नोट कर लेगा, बाकी खुद से कर सकता है, ठीक है। तो ये कैसा रहेगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो आज हमारा पहला दिन है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज आपको क्या करना है, तो यार अगर आपसे इससे पहले अगर आपने नहीं करा है तो ये भी एक तरीके से मान सकते हैं शुरू से ही है, बस रिवीजन, ऐसा नहीं है कि केवल रिवीजन ही है, इसमें भी आप अपना सब कुछ शुरू से लेके अंत तक कवर कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले ये हमारा रिवीजन डे आज 1 जुलाई से हमारा शुरू हो रहा है, सोमवार से। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, कैलकुलेशन करना होगा, क्योंकि कैलकुलेशन को मैं कभी स्किप नहीं कर सकता। तो आप में से बहुत से लोग ये कहते हैं कि टाइम मैनेज नहीं हो रहा है, टाइम कम पड़ जा रहा है, बहुत टाइम लग जा रहा है। तो ये दिक्कत है कैलकुलेशन की, आपका कैलकुलेशन पे आपने काम ही नहीं किया है। तो अभी भी टाइम है, अभी एग्ज़ाम का डेट नहीं आया तो अभी भी टाइम है। अभी से आप अगर अब से भी आप अपने कैलकुलेशन पे काम करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। तो कैलकुलेशन करना है, 1 से लेकर 10 तक वर्ग लिखना है, एक, एक से लेकर 10 तक घन लिखना है। करना क्या होता है, जब भी आप पढ़ाई करने बैठो तो बस देख लो कि हमारे Target में 1 से लेकर 10 तक वर्ग है, तो लिख दो 1 4 9 16 25 36 49 64 81 100 वर्ग हो गया। घन लिख दो 1 8 27 64 एक सौ पच्चीस, दो सौ सोलह, तीन सौ तिरालीस, पाँच सौ बारह, सात सौ उनतीस, एक हज़ार। ये हो गया। बस कितना टाइम लगा, इतना टाइम आपको सच में लगेगा लिखने में। अगर याद नहीं है तो उसे दो चार बार लिखेंगे तो याद हो जाएगा। फिर आपको क्या करना है, दस जोड़ घटाना गुणा भाग करना है। ये कहाँ से करना है, एक ऐप है मैथ ट्रिक्स करके ऐप है, मैंने इस पर पूरा वीडियो बना रखा है, आप लोग डालेंगे यूट्यूब पे तो मिल जाएगा आप लोग को। वहाँ से दस जोड़ दस घटाना दस गुणा भाग करना है, ठीक है। तो एक चीज़ बता दूं कि अगर आप में से किसी ने Teligram ज्वाइन नहीं किया तो Teligram ज्वाइन कर लीजिए, उसका नाम है learning is target, learning is target. Description में भी उसका लिंक दे रखा है, या तो वहाँ से कर लीजिए या तो सर्च कर लीजिए, Teligram पे मिल जाएगा, क्योंकि उसी पे हम सारा पीडीएफ वगैरह जो भी है उसी पे डालेंगे, तो ज्वाइन कर लीजिए। तो रिवीजन में सबसे पहले आपको कैलकुलेशन करना है। फिर आते हैं हिंदी में। तो हिंदी में आज आपको दो परिभाषी करना है, क्योंकि परिभाषी इससे पहले हमने कर लिया तो अब हमें रिवीजन करना है। तो मैं याद कैसे करता हूँ वो दिखाता हूँ। तो हिंदी में हमें एक अमृत का परिभाषी याद करना है, एक मछली का। तो अमृत का सुधा अमीय सोम पीयूष अमी सुरभोग मधु जीवनोदक। मछली का जल जीवन जल तोरी मत्स्य मीन सफरी झस अंडभव। जैसे मुझे याद है, इसको मैंने कैसे याद किया है बता रहा हूँ। जैसे अमृत का ऐसे याद करना है, सुधा अमी सोम, तीन हो गया, सुधा अमीय सोम, सुधा अमीय सोम, सुधा अमीय सोम, ऐसे मैं लिखता हूँ। जैसे सुधा अमीय सोम, तीन वर्ड लिखता हूँ, सुधा अमीय सोम, सुधा अमीय सोम, सुधा अमीय सोम, सुधा अमीय सोम, तीन हो गया ना। तो अमृत का सुधा अमीय सोम, अब उसके आगे दो और जोड़ दीजिए, अमृत का सुधा अमीय सोम पीयूष अमी, अमृत का सुधा अमीय सोम पीयूष अमी सुरभोग, तीन और जोड़ दीजिए, अमृत का सुधा अमीय सोम पीयूष अमी सुरभोग, पीयूष अमी सुरभोग, पीयूष अमी सुरभोग, पीयूष अमी सुरभोग। फिर एक साथ बोलना है, इस छः के एक साथ बोलना है, सुधा अमीय सोम पीयूष अमी सुरभोग अमी सुरभोग। फिर इस इन दोनों को जोड़ लेना है, मधु जीवनोदक, मधु जीवनोदक, मधु जीवनोदक, मधु जीवनोदक। फिर सबको एक साथ आंख बंद करके बोलना है, अमृत का सुधा अमी सोम पीयूष अमी सुरभोग मधु जीवनोदक। जहाँ पे भूल जा रहे हैं उसे एक बार देख लीजिए, अच्छा भूल गया तो फिर से अमृत का सुधा अमी सोम पीयूष अमी सुरभोग मधु जीवनोदक, ऐसे करके याद किया जाता है। पाँच मिनट देंगे, पाँच से दस मिनट लगातार, तो ये याद हो जाएंगे दोनों। मछली का जल जीवन जल तोरी मत्स्य मीन सफरी झस अंडभव, मुझे तो यहाँ पे दोनों याद हो गया। उसके बाद हिंदी में क्या करना है, आपको वर्णमाला चैप्टर पढ़ना है। वर्णमाला चैप्टर अपने बुक से पढ़ लीजिए या तो अपने नोट से, तो वर्णमाला चैप्टर करना है। और आज ही वर्णमाला चैप्टर पढ़ने के बाद मैं प्रीवियस ईयर का वर्णमाला में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए प्रीवियस ईयर का एक बुक है वो डाल दूंगा Teligram पे।
उसमें वर्णमाला चैप्टर के एक सौ नवासी क्वेश्चन दिए हुए हैं। उस एक सौ नवासी क्वेश्चन के कुछ क्वेश्चन को आज को आपको आज करना है, आधा क्वेश्चन आपको कल करना है, यानी वर्णमाला हम कल भी करेंगे, तो दो दिन वर्णमाला करेंगे, ये इंपॉर्टेंट है। और वर्णा वर्णमाला बहुत बड़ा चैप्टर नहीं है, तो एक सौ नवासी क्वेश्चन में से आज आपको करना है। मैं बता दूं कि UPSI, UP constable, jail warden, UP TET, BDO, लेखपाल, जितने भी पेपर होते हैं और जितने भी पेपर में हिंदी पूछी जाती है वो सारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैं Teligram पे डाल दूंगा और वो चैप्टर वाइज है, यानी वर्णमाला आज तक जितने भी पेपर में पूछा गया है वो सारा एक सौ एक सौ नवासी क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन को नहीं पूछा गया है। तो ये एक सौ नवासी क्वेश्चन आपको करना है। यकीन मानिए कि एक सौ नवासी क्वेश्चन के बाद आपका वर्णमाला में कोई दिक्कत नहीं हो जाएगा जब ये प्रैक्टिस कर लेंगे आप। अब आपके ऊपर है कि आप प्रैक्टिस करते हैं कि नहीं। फिर आपको विलोम विलोम करना है। विलोम को कैसे करना है, जैसे ये ये तो अपने ऊपर है, विलोम मुहावरा ये तो पाँच दस मिनट लगेगा सब हो जाएगा। विलोम को ऐसे करना है, जैसे एक बुक है आपको उसमें क्या करना है, एक पन्ने एक पन्ने में दो पेज होता है, तो एक पन्ने को विलोम को पढ़ लीजिए, बस एक पन्ने मुहावरे को पढ़ लीजिए, एक पौने एक पन्ना वाक्यांशों के लिए एक शब्द, दस मिनट से ज़्यादा नहीं लगेगा, यकीन मानिए। तो आप लोगों को विलोम पढ़ना है, ठीक है। फिर आपको साहित्य अकादमी पुरस्कार, साहित्य में ज्ञानपीठ पुरस्कार करना है। तो एक सर हैं यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा होगा, तो ये सर हैं, इनकी एक वीडियो है, काफ़ी छोटी वीडियो है, बहुत बड़ी वीडियो नहीं है। तो I hope कि इससे पहले आपने कर लिया है तो कर लिया होगा, नोट्स बना लिया होगा तो रिवीजन कर लीजिएगा। अगर नहीं करा है तो अभी भी टाइम है, मैंने यहाँ पे खुद लिखा है, मैं क्यों ऐसा नहीं है कि मैं बस आपको बता रहा हूँ, मैंने खुद यहाँ पे ज्ञानपीठ पुरस्कार इन्हीं सर से पूरा यहाँ पे नोट्स बनाया है। अब मैं क्या करूँगा, इसे रिवीजन करूँगा अच्छे से एकदम, जो भी चीज़ें रिवीजन करना होगा हमें अच्छे से करना होगा ताकि वो एक बार अच्छे से कंठस्थ हो जाए, दोबारा बार बार रिवीजन करने का टाइम नहीं मिलेगा। तो ये चीज़ें अच्छे से आपको करनी है, ये मैंने लिख रखा है, डाल दूंगा Teligram पे, मैंने नोट्स बना रखा है, ठीक है। आप लोग पर वीडियो देख लीजिएगा, ज़्यादा अच्छा रहेगा, उससे ज़्यादा समझ में आएगा। तो ये वीडियो देखने के बाद आपको सब कुछ याद हो जाएगा, ज्ञानपीठ पुरस्कार अभी तक कितने लोगों को मिला है, कब कब मिला है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा हिंदी में, बहुत ज़्यादा नहीं है हमारे पास, चार ही सब्जेक्ट है ना, हिंदी है, मैथ है, रीजनिंग है, जीके है। अगर आप आठ से दस घंटे भी पढ़ते हैं तो हिंदी आपसे डेढ़ घंटे मांगेगा, ये पाँच मिनट, ये पाँच मिनट, बाकी वर्णमाला और ज्ञानपीठ इसे दस मिनट में याद कर लेंगे, मतलब एक डेढ़ घंटे में आपका हिंदी निपट जाएगा। उसके बाद आते हैं जीके और जीएस में। तो जीके और जीएस में आपको क्या करना है, हमने Target विद अंकित से, जो अंकित सर हैं उनसे हमने अपना पूरा यूपी जीके कंप्लीट कर रखा था। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यूपी जीके का क्लास नंबर वन का पीडीएफ मैं Teligram पे डालूंगा, उस पीडीएफ को आपको अच्छे से दो से तीन बार रिवीजन करना है। हालांकि आशा करता हूं कि आप लोगों ने नोट्स बनाया हो, मैंने तो नोट्स बनाया है, तो आप लोग उस नोट्स से ही रिवाइज कर लीजिएगा, लेकिन जिन्होंने नहीं बनाया है उनके लिए मैं पीडीएफ डाल दूंगा, ठीक है। और एक चीज़, यूपी जीके में अगर आपके पास मैप नहीं होगा यूपी का नक्शा, तो आप हालांकि मैंने तो दो रुपये में निकलवाया है, लेकिन अगर आप ये दस रुपया अगर आप देंगे तो ये कलर वाला निकल जाएगा। तो अपने मोबाइल में यूपी का नक्शा डाउनलोड कर लीजिएगा और उसे उस कंप्यूटर वाले को दे दीजिएगा, दुकान पे जाके कह दीजिएगा कि ये नक्शा निकाल दीजिए, क्योंकि इसमें जितने भी ज़िले दे रखे हैं वो सारा ज़िला पूछता है। अभी हमारा पेपर हुआ था तो पूछा था कि इसमें से कौन सा ज़िला नेपाल से नहीं लगता, तो यहाँ पे देखिए लखीमपुर खीरी, श्रावस्ती, बलरामपुर, ये तीनों ऑप्शन में था। तो ये अगर मैप आपको पता है कि मैप कहाँ कहाँ कौन सा ज़िला है तो आप लोग कर लेंगे। उसमें कुशीनगर था जो कि नहीं लगता है, ठीक है। तो मैप आप लोग निकलवा लीजिएगा यूपी जीके के लिए, क्योंकि यूपी जीके का क्वेश्चन भी आठ से नौ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फिर हम क्या करेंगे, संविधान, संविधान में संविधान सभा आप लोग रिवीजन कर लीजिएगा, वैधानिक संवैधानिक सभा। फिर इतिहास में सिंधु, वैदिक और महाजनपद, इन सब चीज़ों को रिवीजन कर लीजिएगा। और उसके बाद आपको क्या करना है जीके में, चालीस क्वेश्चन संविधान से यानी पॉलिटी से, चालीस क्वेश्चन इतिहास से, चालीस क्वेश्चन, चालीस क्वेश्चन आपको भूगोल से, जियोग्राफी से, वो भी इंडियन जियोग्राफी, इंडियन जियोग्राफी से। तो 120 क्वेश्चन आपको प्रीवियस ईयर के करने हैं। कौन से प्रीवियस ईयर? एसएससी के, एसएससी, एसएससी के प्रीवियस ईयर के 120 क्वेश्चन आपको करने हैं, 40 संविधान के, 40 इतिहास के, 40 भारत भूगोल के। तो वो मैं पीडीएफ पूरा का पूरा बुक Teligram पे डाल दूंगा, आप लोग वहाँ से 120 क्वेश्चन अच्छे से कर लीजिएगा। मैं बता दूं, यकीन मानिए कि आपको अगर आपके पास कोई बुक हो तो रिवीजन कर लीजिएगा, लेकिन अगर आपके पास कोई बुक नहीं है तो केवल 120 क्वेश्चन के मदद से ही आप इन तीनों सब्जेक्ट को अच्छे से रिवीजन कर लेंगे। इस पर मैं एक वीडियो बना के डाल दूंगा 120 क्वेश्चन का कि कैसे रिवीजन करना है, 120 क्वेश्चन मैं डाल दूंगा, ठीक है, कोशिश करूंगा डालने की। तो ये चीज़ आपको जीके में करना है। क्या करना है, यूपी जीके का क्लास नंबर वन पीडीएफ आपको रिवीजन करना है, जो कि हमने अंकित सर से पढ़ा है। बाकी संविधान के 40 क्वेश्चन, इतिहास के 40 क्वेश्चन और भारत भूगोल के 40 क्वेश्चन आपको देखना है। बाकी जो स्टैटिक चीज़ें हैं वो हम कल से ऐड करेंगे, क्योंकि इस आज टाइम नहीं है। जो ऐड करेंगे मैं इसमें खुद यहाँ पे लिख दूंगा चीज़ें, ठीक है। उसके बाद रीजनिंग में आपको क्या करना है, तो रीजनिंग में बहुत से लोगों को समस्या है। तो रीजनिंग का तो वैसे हमने सब कुछ अपना कवर कर ही लिया है। तो मैंने कहा था कि रीजनिंग में सबसे पहले आपके पास सिलेबस हो और सिलेबस के अनुसार आपको क्या करना है। तो रीजनिंग में तीन सेक्शन है, तीन सेक्शन है। पहला एक सेक्शन तो मानसिक अभिरुचि है, तो मैंने कहा था मानसिक अभिरुचि हम रवि तिवारी सर से करेंगे, उनकी क्लास को आप कई बार देखिए। और जो रोजगार विद अंकित की बुक है मानसिक अभिरुचि की, वो मैंने पीडीएफ डाल रखा है Teligram पे, पिन भी कर रखा है, वो लोग वहाँ से आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। वहाँ से आपको पढ़ना है, बस मानसिक अभिरुचि में इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना है और केवल प्रैक्टिस करना है। बाकी रही बात बाकी रीजनिंग की, तो आपके पास सिलेबस होना चाहिए। यूट्यूब पे आपको डालना है कि ये वाला चैप्टर मुझे नहीं आ रहा है, जैसे आपको पासा नहीं आ रहा है तो यूट्यूब पे डालिए पासा, UP Police, डाइस, कई सारे चैनल के नाम, कई सारे टीचर के खुल क्लास खुल के आ जाएंगे, किसी भी टीचर से आप लोग कर लीजिए, ऐसे करना होता है। तो I hope कि रीजनिंग आप लोगों ने सबने एक बार पढ़ी ली होगी। तो अब रीजनिंग में केवल प्रैक्टिस करना है। तो 55 क्वेश्चन आपको डेली एक कहीं से प्रैक्टिस करना है, मैं बता रहा हूँ कहाँ से करना है। जैसे एक चैनल है एग्जामपुर, आप अगर एग्जामपुर पे जाएंगे इनके ऐप पे तो वहाँ पे UP Police के बहुत सारे टेस्ट पड़े हुए हैं। उसमें से अगर आप कुछ नहीं मारना चाहते तो केवल रीजनिंग के 55 क्वेश्चन मार लीजिए। उसके बाद Target with Ankit का ऐप डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पे भी ये हर संडे को मॉक देते हैं, तो बहुत पूरा मॉक पड़ा होगा, 15-20 मॉक पड़ा होगा, तो आप वहाँ से भी रीजनिंग प्रैक्टिस कर सकते हैं 55 क्वेश्चन। उसके बाद टेक्स्ट बुक होगा तो टेक्स्ट बुक में सेक्शनल देता है, वहाँ से भी आप कर सकते हैं, या तो टेक्स्ट बुक में जो पुराना टेस्ट था उसमें 55 क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हैं, या तो आपके पास फिर कोई बुक हो वहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हैं, या तो फिर मैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन डाल दूंगा। प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं बुक डाल दूंगा Teligram पे, आप लोग उस बुक से चैप्टर वाइज प्रैक्टिस कर लीजिएगा। अब रीजनिंग में केवल प्रैक्टिस की ज़रूरत है, बाकी जो चैप्टर नहीं आएगा वो आप अपने हिसाब से सर्च करके पढ़िएगा। अब बात करते हैं मैथ की। तो मैथ में आपको संख्या पद्धति करनी है। तो मैथ में आपको क्या करना है, जो गगन प्रताप सर हैं आप लोग सब जानते होंगे, उन्होंने UP Police के लिए जो 17-18 को पेपर हुआ था उसके लिए 2 क्लास लिया था। अब मतलब क्लास लिया था, 20 क्लास लिया था, लेकिन 16 ही क्लास हुआ था। तो उन्होंने संख्या पद्धति पढ़ा रखा है, पहला क्लास उन्होंने संख्या पद्धति पढ़ा रखा है, उसमें उन्होंने छाट छाट के अच्छे अच्छे क्वेश्चन करा रखे हैं। तो उस क्लास को आपको अच्छे से देखना है, उस क्वेश्चन को अच्छे से करना है, बार बार रिवीजन करना है, आपका मैथ अच्छा हो जाएगा, यकीन मानिए गगन प्रताप सर से। फिर जनवरी के दिवस को आपको अच्छे से याद करना है, ठीक है। तो ये जनवरी के दिवस को आपको अच्छे से करना है। तो मैं भी, अ, अपने तरीके से जो मैथ है चैप्टर वाइज बता रहा हूँ, लेकिन मैं ये तो कहूँगा नहीं कि आप मेरे ही क्लास से देखिए, क्योंकि ये कहना ठीक नहीं है। तो मैं गगन प्रताप सर को आपको सजेस्ट करूँगा, बाकी आप लोग चाहे तो मेरी भी क्लास देख सकते हैं, तो ये ज़रूर देखिएगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं आज का हमारे रिवीजन में। तो हो सकता है कि ये चीज़ें आपको बहुत बड़ी लगी हो तो आप स्क्रीनशॉट ले लेके रख सकते हैं अपने कॉपी में, नोट कर लीजिएगा, अपना Target बना लीजिएगा। तो यही चीज़ें आपको रिवीजन में करना है। लग रहा होगा कि बहुत टाइम लग जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। ये 120 क्वेश्चन करने में एक घंटे से कम, एक घंटे लगेगा ज़्यादा से ज़्यादा। यूपीजी के 10 मिनट में रिवीजन हो जाएगा, ये ख़त्म हो गया। रीजनिंग प्रैक्टिस करने में 55 क्वेश्चन जितना समय आपको लगे, बाकी मैथ है 2 घंटे मैथ को देंगे तभी हो जाएगा। बस यही सब चीज़ें करनी है। तो अच-, आशा करूंगा कि मैं कल से बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे खुद लिख लिख के आपको बताऊं कि ये चीज़ें करनी है, ठीक है। तो आज के लिए माफ़ कर देना, आज बहुत बस आपको Target दे पाया हूँ, कुछ लिख नहीं पाया हूँ क्योंकि रात बहुत हो गई, हो चुकी है, ग्यारह बज के छः मिनट हो रहा है रात को, ठीक है। तो बस बाकी अपनी राय दे दीजिए, कुछ भी सुधार करना, कुछ ऐड करना है तो कमेंट करके बता दीजिए। तो आज के लिए इतना ही, सभी को जय हिंद।